केपी शर्मा ओली ने सौमार को चौथी बार नैपाल की प्रधान मंत्री पत की शपत ली है। बता दे कि नैपाल की सबसे बड़ी कम्युनिस्ट पार्टी की नेता को राष्टपती राम चंद्र पैडोल ने रविवार को एक नई गठवंदन सरकार का नेतरप्व करने के लिए नैपाल का प्रधान मंत्री निक्त किया। जो हिमाली राष्ट में राष्ट नितिक इस्तरता प्रधान करने की कठिन चिनोती का सामना कर रही है। वही पीएम मोदी ने भी केपी शर्मा ओली को नैपाल का प्रधान मंत्री निक्ति हूनी पर पधाई दी। केपी शर्मा ओली संसत में सबसे बड़ी पार्टी नैपाली कॉंग्रेस के समर्थन से प्रधान मंत्री बनी है। ओली को राष्ट पती पोर्डेल ने राष्ट पती भवन के मुख्य भवन शीतल निवास में शपद दिलाई। ओली को अफ समिधानिक आदेश के अनुसार नियुक्ति के 30 दिरों की भीतर संसत से विश्वास मत हासिल करना होगा। 275 सीटों वाली प्रतिनिधी सभा में ओली को नियून तब 138 वोटों की आविश्रकता होगी। करनाटक भाष्पा नेताओं ने विदान सोधा की ओर मार्च किया और करनाटक महशरी वाल में की अनुसूची जंज्वाती विकास निगम में प्रेश्टर चार का रूप लगाते हुए राजिस सरकार्थ खिलाब रोध परदशन किया। वहीं बीजेप नेताओं सीटी रवी ने कहा कॉंग्रिस ने भाष्षरी वाल में की अनुसूची जंज्वाती विकास निगम को लूट लिया है। कांग्रेस उसको चुनाओं में उपयोग किया है। उसको पार्टी को जिताने के लिए अपना दलीतों को पैसा। दूसरे तरफ आज गवर्नमेंट केस आटी सी ने प्रपोजल दिया है कि केट प्रइस बढ़ाने के लिए अब किस तरह देखते हैं। पेट्रोल डिजल को मेंगाए कर दिया है। रिजिस्टेशन को दाम बढ़ा है। सबको सांप जूटी को बढ़ा है। सबको बढ़ाने का बाद क्या बचा है। बचाये के वल हवा के उपर टैक्स लगाये तो वो सित्रामया हर चिस के उपर टैक्स लगा दिया। उनका नाम भी गिनिस रेकार्ड में आता है। बीजेपी किस तरह लेगी सरे सारे इश्टेशन में आप मूड़ा भी उठाने वाले हैं। बहुत बहुत है पूरा लोग लूटने का काम में लगा है। हम अपोईक्शन पार्टी में होने के नाते हम उसको किलाब संगर्श करना दलितों को ज्याई देना अपना काम है हम करेंगे। वही कथितवाल में के निगम घोटाले पर बिज़ेपी के ब्रोद प्रदशन पर करनाटा के मंत्री प्रयांक खडगे ने कहा ऐसा एटी अगठन किया गया है उस रिपोर्ट को आने दीजे भाशपा किस बात को लेकर इतने चिंतित है। वही घुथरीज़ पल आफे। आप laरी मुट करनो परहु'. में रही कि उसाली के लुग गिरे नहीमनाा है नहीं मतले होतroveा using उना। ड्रशो토म्ट करता सग्में जिस्वेशना हां तो लिए कि कम अपीशना करते तो लेता वान प्रशें क्या हैं याग पास एक काबथ है को सानुजित पिर्ष भी खि करेता है उत्राखंड के मुख्यमंत्री पुषकर सिंधामी ने उत्राखंड भाश्पाव कारे समीती की बैठक में हिस्सा लिया। उत्राखंड के मुख्यमंत्री पुषकर सिंधामी ने कहा तीसरी बार पिया मोदी की नेत्रटम में फिर से बीजेपी की सरकार बनी है। उत्राखंड से भी पांचों लोग सबसीटे भारी अंतर से जीती हैं। जिसके लिए सभी कारेकरताओं और जनता का धनेबाद आगे की योशनाय हैं। संगठन की होने वाले जो कारेकरम हैं उन सभी पर चर्चा होगी। आगे की जो योशनाय हैं संगठन की होने वाले कारेकरम हैं। सभी पर चर्चा होगी पूरे उत्सा और उमन के साथ हमारे सारे कारेकरताओं। यहां से जो उसका मंतर लेकर जाएंगे उत्सा का मंतर लेकर जाएंगे। इस बीच उत्रप्रदेश बीजेपी कारे समीती की बैठक हुई जिसमें बीजेपी के रास्टे अध्यक्ष जेपी नड़ा शामिन हुए। इस तोरान मुक्यमंतरी योगी ने लोकसवा चुनाब में पाजी की प्रदशन को लेकर बड़ा बयान दिया। सीम योगी ने कहा लोकसवा चुनाब में हमारा वोट प्रतिशन पिछले चुनाबों से कम नहीं हुआ है बलकि शिफ्ट होने से नुकसान हुआ है। भाजपकार समेती की बैठक में राज्य के मुक्यमंतरी योगी ने कहा याद कीजिए मोहरम के समय में सडके खाली हो जाया करती थी। आज मोहरम आयोचित हो रहा है। इसका पता भी नहीं लग रहा। ताज्य के नाम पर घर तोड़े जाते थे, पीपल के पिड काटे जात थे, सडकों के तार हटाए जाते थे। वैसीयम योगी ने कारिकर्टाओं से कहा कि आप सभी के सायोक सही आज उत्रप्रदेश को मौफिया मुक्त करने में हमें सफलता प्राप्त हुई है। हम लोगों ने किसी के साथ भेदभाव नहीं किया है। वैसीयम योगी ने कहा कि 2027 का विदासवा चुना भी बीजेपी जीतेगी। आए जाते थे। पूल तोड़ दिये जाते थे। आज कहा जाता है किसी करीप की जोपड़ी नहीं हटेगी। आज कहा जाता है कोई तार नहीं अटेगा आज कहा जाता है कि सरकार नियम बनाएगी पर वो और तिवार मनाना है तो इन नियमों के अंतरगत मनाओ और ने तो अपने घर में बैड़ जाओ यह मनमानापन नहीं चल सकता है और विधी का सासन कैसे होना चाहिए सुसासन कैसे होना चाहिए यह भारती जंता पार्टी की सरकारों ने देश के अंदर करके दिखाया है वही केंदर मंत्री और भाश्पा के रास्टे अद्दक शेपी नटा ने कहा देश में 1500 पार्टियां है कौन सी ऐसी पार्टी है जो विचारधारा की पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी ने इसका व्रोध किया है इसके साथ समझोता किया इसका व्रोध भी किया कोई भी रहन चाहिए दिमाग में कि इसके वहाँ हम है मैं आप से ही एक प्रशन पूछता हूँ आप बतायों यह पंद्रह सो पार्टियां हैं पॉछी है को चैसी पार्टियां जो विचार्ण निश्ट पार्टियां को टेशल्य स्वाइब आप बताइए Congress Party Center to Right, Center to Left Left to Right, Right to Left जिसका विरोध किया उसके साथ सम्झोता किया कोई भी विचारधारा नहीं आप बताइए आप कहां जो Regional Parties है किसी में भी कोई विचारधारा है कोई विचारधारा है ये अकेली भारतिय जन्ता पार्टी है जो विचार निश्ट पार्टी है और इसलिए हम गौरफ के साथ कह सकते हैं कि अगर शामा प्रशाद मुखर जी ने 52-30 में कहा कि धारा 370 जानी चाहिए तो हम लगातार आपके और हमारे जैसे करोड़ों करोड़ों कारेकरता चार चार पीडिया खपा करके उस 2020 के जून का जुलाई का इंतजार कर रहे थे जब मोदी जी की इच्छा शक्ती ने और अमिशा की रणीती ने धारा 370 को धारा काई कर दिया यह भी हम लोगों ने देखा आज हम पर जो बल प्रियोग पानी की बहुचारे और आसु गैस का प्रियोग किया गया है उसी है संदेश गया है कि आप सभी ने भाश्पा को वोट दिया फिर भी वे आपके बच्चों के भविश्य का गला खोड देंगे हमारा व्रोद जारी रहेगा कल हम एपाई मैंने कहा कि प्रियोग का लाठी चार्ज का आसु गैस का ये प्रदेश वासियों आप इनको वोड़ दो बीजेपी को वोड़ दिया ये आपके बच्चों के गले को घोड़ देंगे भविश्क के गले को घोड़ देंगे नीट की एक्जाम हुई नर्सिंग की एक्जाम पुलिस भरती की व्यापम की हुभी कोई ऐसी एक्जाम जिसमें पेपर लिख नहीं होता हो कोई ऐसा भरती जिसमें बीजेपी आरेसेस के लोगों को घुसेड़ने की तरकीब न सोची जाती हो प्रदेश वासियों आप इनको वोड़ दो या आपके बच्चों का भविश का गला रोम देंगे बस इतना ध्यान रखो यह चोंट अपनी जगे हो सकती है यह वाटर केनन जेल अपनी जगे हो सकती है पर प्रदेश के लोगों को सड़क पे आना पड़ेगा तीन सी की सरकार है कर्ज क्राइम और करप्शान यह लगातार कल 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 हम एफायर लिखाने का गठा तारिक को पदियात्रा करेगी केदानाथ से 228 किलो सोना गायब है कोई भी चांच शुरू नहीं हुई है इसके लिए कौन जमेदार है अब वे कह रहे हैं कि दिली में केदानाथ धां बनाएंगे ऐसा नहीं हो सकता आप पत्रकार लोग क्यों नहीं उठाते हो तो जब वहाँ पर घोटाला हो गया तो अब आप दिली में केदानाथ बना लोगे वहाँ पर फिर दूसरा घोटाला करोगे 228 किलो सोना केदानाथ से गायब कर दिया गया है यह कहां का नियम है क्यों नहीं उठाते हो प्रेट वाले इस बात को आज तक कोई जांच तक नहीं बैठाई गई 228 किलो सोरा का घोटाला केदारनाथ में हो गया कौन जिम्यदार है क्यों इस बारे में जाच नहीं होती है क्यों बाई इस बारे में निर्णे नहीं होता है और आप आप कहेंगे हम दिल्ली में ही केदारनाथ बना लेंगे यह नहीं हो सकता क्या सिर्णिक हसाव रेकर पाति का युझा सिर्णी के मुंकुत क्या पता हैं जो अनने प्रडाम किया हमारा नियम है हम लोग आशिरवाद देंगे हमारे दुस्मारे यही तैशी हैं सदा उनके हीत कि बात कह रहते हैं जब उनसे गलती हो जाती है उसको भी कहते हैं तुम से यह गलती हो रही है कि वह हमारे दुष्वन नहीं है नहीं ने नहीं को पर श्र्डद्धा पूर्वक उन्हों jug लाया था हमें फया वो भी हमारे सामने रखी, हमने उनको सुन लिया, ये जो बात हम कह रहे हैं, वो हम अपने मन की बात कह रहे हैं और पूरे महाराश्टर की जुनता की बात है। कि कुछ लोग उनके जो भी कारण हों, उनकारणों से भगवान श्री केदारनाथ जी, जो कि हमारे 12 जोतिर लिंगों में से एक हैं, और केदारम हिमोवत प्रिष्ठे कह करके जिनको हिमालय में जिनका पता बताया गया है, उनका मंदिर दिल्ली में बनाना चाहते हैं। ये उचित नहीं है, हम ऐसे सभी लोगों से कहना चाहेंगे, अगर वो शुद्धालू हैं, तो उनको हम बताना चाहेंगे, कि आपका ये कार्य उचित नहीं है, आप भगवान श्युव का मंदिर कहीं भी बनाएं, उसमें किसी को आपति नहीं है, विद विदान से बनाएं प्रतिष्ठा करें, पूजा करें, अर्चना करें, आशिद्वात प्राप्त करें लेकिन जो मंदिर जहां है उस मंदिर की प्रतिकृती बना करके और ये कहना कि वहां जो नहीं जा सकते वो यहीं आ करके पूजा कर लें उर्ट को फल मिल जाएगा और जैसा मंदिर वहां पर बना है वैसा ही पूबहू बना करके कहीं पर खड़ा कर देना ये उचित नहीं है जैसे जो कोई अपरादी किसी का वेश धारन करके अगर किसी के सामने पहुंच जाता है और वहां पर ये कहते हुए कि मैं वही हूँ कार्य करता है तो जैसे अपराद माना जाता है उसी तरह का ये कार्य है ये ठीक नहीं है और शास्त्रों में शुपरान आदी में जहां पर ये बताया गया है कि केदारम हिमोत प्रिष्ठ है इसका मतलब केदार जबह हिमाले के प्रिष्ठ भाग में है तो जो पता हिमाले का बताया गया है अब वो पता दिल्ली का कैसे शास्त्र में हो जाएगा तो ये लोगों में बहुत बड़ा ब्रहमुत्पन करेगा इसलिए इस तरह का कार्य करना उचित नहीं है केदार घाटी के हमारे जो श्रद्धालू इस बात का विरोध कर रहा है वो बिल्कुल सही कर रहा है और आगे जब-जब किसी भी शास्त्र की तृष्टी रखने वाले व्यक्ति को इस बात का पता चलेगा तो वो भी निश्चित रूप से कहेगा कि ऐसा न किया जाना चाहिए इसलिए हम आप सबसे अनुरूद करना चाहेंगे कि इस तरह की विचार को त्याग दीजी किसी और रूप में किसी और नाम से भगवान की आवारादना करिए वहाँ पर बहुत दिव्य भव्य मंदिर बनाईए उसमें लोग आकरशित हों उसमें कोई बाधा नहीं है लेकिन केदार नाथ या केदार इश्वर के नाम से अगर आप कोई मंदिर बनाते हैं और कहते हैं कि जो केदार इश्वर हमाले वाले में नहीं जा सकेगा वो यहीं आ जाए इस तरह की जो बात है वो बिलकुल अनुशित है इसको त्याग करके इस विचार को अगवान की आराधना के लिए जो सही मार्ग है उसको सब लोगों को अपनाना चीजिए यही हमारा प्रयाना नारा केंद्री रक्षा राजमंत्री संजे सेट ने P.E.M.L. Bangor Plant और वंदिय भारत स्लिपर ट्रेनों का दौरा किया केंद्री रक्षा राजमंत्री संजे सेट ने कहा आप निर्बर भात के रेलवे सेक्टर में वंदिय भारत से लिकर मॉंबई मेट्रों तक अभूत्पूर काम हो रहा है हम सभी को गर्व है कि प्रधान मंत्री मोदी का संकल्ब भारत हर श्वित्र में आगी हो पूरा हो रहा है दुनिया हत्रत है कि भाध हर सेक्टर में कैसे आगी बढ़ रहा है और यह आत्मिर्भरता हर छेत्र में चाहे कोई भी सेक्टर देख लो भारत आत्मिर्भर हो रहा है और आत्मिर्भरता से देश आत्मिर्भर हो रहा है देश आगे बढ़ रहा है हम सब को गर्व है कि प्रधान मंत्री नर्यन मोदी जी का वो संकल कि भारत आत्मिरबर हर छेत्र में हो और हर छेत्र में जो प्रगती हो रही है देश नहीं दुनिया आज प्रधान मंत्री मोदी की ओर देख रही है मोदी मतलब देश की आत्मिरभरता और आज दुनिया हथप्रभ है कि हर सेक्टर में देश कैसे आगे बढ़ रहा है यह मोटीवेशन और यह है नेशन फरस्ट और प्रधानमंती नरेद मोदीजी के प्रयास से और हम कह सकते हैं रेलवे के छेत्र में असनी वासनियो जी ने ज देश निश्चीत रूप से एक कंप्रिमेंट दे रहा है मैं यहां के अधिकारियों को करमचारियों को बहुत धन्यवाद और बदाई दूँगा जारखंड के मुखे मंत्री हेमंते सोरे ने प्रधान मंत्री मोदी से दिल्ली में मुलाकात की यह मुलाकात सौंबार को पियम आबास पर हुई पताया जारखंड के मुखे मंत्री बनने के बाद यह उनकी पहली अप्चारिक मुलाकात थी माना जा रहा है कि दोनों नेताओं ने राजे की विकास पर टर्चा की जेल सी रहा होने और दोवारा सियां बननी की बाद हेमांत सोरिन की पियम मोदी से ही है पहली मुलाकात थी और ये मुलाकात ऐसे समय में हुई है जब जारखंड में विकास के कई मुद्धे चरचा में है। PMO की ओर से सोचल मीडिया पर पोस्ट कर पढ़नार मंत्री मोदी और हिमन्त सोरेन के बीच हुई मुलाकात की जानकारी दी है। पता दे कि से पहले हिमन्त सोरेन ने काशी विश्वनात मंदिर विध्यानचल धाम में पूजारचना की। उनकी पतनी कलपना सोरेन भी उनकी साथ दिल्ली में है। दो दिन पहले हिमंत सोरे ने दिल्ली में सोनिय गांधी और मुख्यमंत्री अर्विंद केर जिवाल की पत्नी सुनीता केज़िवाल से भी मुलाकात की थी दिल्ली शराब घोटाली से जुड़े कथित मनी लॉंडरिंग केज में जेल में बंद आमादी पार्टिक नेता मनी सिसोधिया की परेशानी खत्म नहीं हो रही है सुप्रिम कोर्ट के बाद अब सिसोधिया को अब दिल्ली की राउस एवैनी कोर्ट से भी जटका लगा है अदालत ने सौमवार को आपकारी नीतिक होटाले से जुड़े बेस्टाच्वार की मामले में उनकी नियाय खिरासत की अबदी को 22 जुलाई तक बढ़ा दिया है सिसोधिया की नयाय खिरासत की अबदी समाप होने पर वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीर अदालत पर पेश किया गया था सिबियाई और एटी के लिए विशेश नियाधीश कावेरी पावेजा ने यह फैसला सुनाया है इससे पहले 11 जुलाई को सुप्रिम कोर्ट में उनकी आजिका पर सुनवाई होनी थी लेकिन पीट के जस्टिस ने इस मामले से खुद को अलग कर दिया था वहीं इसके बाद एटी ने इस मामले से जुड़े लॉंटरिंग केस में उन्हें 9 मार्च उप रफतार किया सिसोधिया दिली सरकार में आपकारी मंत्री भी थे सिबियाई और एटी ने अगस्त 2022 को सिसोधिया के खुलाब केस तर्श किया था रितम मीडिया की नई एप आ गई है जी हाँ देश की उभरती हुई बहुभाशी मल्टी मीडिया रितम एप का नया वर्जन लॉंच कर दिया है इस नए अपडेट के साथ मिलेंगे आपको धेर सारे मज़ेदार फीचर्स जैसे ही आप एप खोलेंगे आपको सबसे ताजी खबरों का सेक्शन लेटिस्ट न्यूज मिलेगा इसमें आप देश दुनिया की हर खबर पी आ एच और देख सकते हैं साथ ही इस डे इन हिस्ट्री में जानिये इतिहास की खास बाते रितम मीडिया ने खास आपके लिए टीवी और वेब सीरीज सेक्शन जोड़े हैं अब देखिए अलग-अलग न्यूज चैनल्स और मज़ेदार कहानिया और हाँ सिटीजन जर्नलिस्म को बढ़ावा देने क के लिए वीडियो सेक्शन भी है यहां आप अपने इलाके की बातें सब तक पहुचा सकते हैं खास कर महिलाओं और युवाओं के लिए भी अलग-अलग टैब्स हैं जो उनकी पसंद और जरूरतों को ध्यान में रख कर बनाए गए हैं तो अब इंतजार कैसा है फटाफट गूगल प्ले स्टोर या आयोस पर जाएं और रितम अप डाउनलोड कीजिए सबसे पहले पाईए अपडेटेड न्यूज